हेलो गाइज, नमस्कार, क्या मुन आचो, मेरा नाम ताराशाहा है, और मैं रिशिगे से चंदेशोन नगर से ब्राम करती हूँ, मेरा छोटा सा परिवार है, जिसमें हम नो जने हैं, मैं मेरे हजबन, मेरे दो बच्चे, मेरी सासुमा, और मेरा नटकट सा देवर, चुल्बल से देवरानी और उसके दो बच्चे, और मैं एक बोटिशियन हूँ, ग्रहनी हूँ, और आज मेरा पहला ब्लोग स्टार्ट कर रही हूँ, चुकि मैं भोले नास और गंगा मेया के चर्णों में रहती हूं, टूनी के अश्रिवाद से, मैं पहला ब्लोग स्टार्ट कर रही तो देखके उसके साथ थोड़ा वक निकालके मैं अपना पालर चलाती हूँ और उससे रोजगार करती हूँ, रोजगार से अपना परिवार, अपने बच्चे या अपना शौक पुरा करती हूँ, अब आईये तो मैं आपको अपना पालर दिखाती हूँ, यह है मेरे छोटे सा पालन जो कि मेरे घर में है तो गाइस आपने देखा ही है कि अभी चान पैचान और बड़ेगी जब रोज मिलेंगे ट्रडिक्शन और बड़ेगा और मैं बताऊंगी मेरे हस्बेंड अभी दिन्ली गए हुए है हम तीन है अभी घर में मेरे बेटा मेरी बेटी और मैं तो इसके हम साथ भोजन बनाते हैं फिर भोजन के बाद मिलते हैं आप से सो मैं आ गई हूँ किचन में और मैं जा रही हूं अब खाना बनाने तो आज खाने में बन रहा है कद्दू तोरी और स्वयविन चावल और रोटी तो हम खाना बनाते हैं फिर मिलते ह आपसे जैसा कि मैंने आपको कहा था कि मेरी देवरानी के दो बच्चे हैं एक बेटा है और एक बेटी है और दोनों मेरे कलेजे के टुकड़े हैं तो बेटी आ गई है स्कूल से और मैं आपको मिलवाती है उससे पीहू युश, हाई गाई यह यह मेरे कलेजे का टुकड़ा है और मैं इससे बहुत प्यार करती हूं इसके लिए मैं कुछ भी कर सकती हूं तो आप यह कपड़े चेंज करेगी स्कूल से आ गई है रेष्ट करेगी हाथ कुण होईगी चलो कि अपड़े चेंज कर लो और मैंने आपसे कहा था कि मेरा एक बेटा और एक बेटी है और मेरी बेटी देखो क्या कर रही है सबजी कार्टी है यह मैंने इस्पेशल रखा है सबजी कार्टी के लिए और मेरा बदमाज बेटा भी आगया कुछ भी यह देवेश रहा और यह मेरे देवरानी का बेटा है और अब्सक्राइब देवेशागे देवचाने अब्सक्राइब चावल तोरी की सबजी प्राठे और हम बस खाते हैं खाना खाना पीना हो चुका है और गर्मी बहुत है क्योंकि मौसम खराब हो रहा है कभी भी बारिश आ सकती है हमारे हार इशिगेश का ऐसे ही हाल है बस हल्किसी गर्मी मौसम खराब और बारिश आपको शायद पता ही होगा कि 1314 को अभी आपे हमारे हां गंगा का जलस्तर बढ़ने के कारण पूरे इलाके में पानी मरिया था हमारे घर में भी पानी था दो तिन फूट अब निकल चु मुक्सान हुआ है लोगों का सरकार जो भी मदद करेगी सरकार जाने तो आप चलते हैं पालर रक्षावंदन भी आने वाला है जैसे कि आपको पता है जैसे कि मैंने आपको पताया मेरा मेरे शौप नीचे है और मेरा रूम उपर है तो मैं इसको क्लॉस करती हूं फिर मैं खानवाना बनाते हूं आज शाम को चाही भी नी पिया है बहुत तेज दूख लग लग रही है क्योंकि मेरे हजबंड घर पर नहीं है तो मैं शाम को चाही पीना भी भूल गई आजए अक्ति गए है अब हो रहते हैं तो टाइम से चाही नाश्ता सब कुछ सही कहते हैं लोग हस्बंड घर ना हो तो बीजिया ना परभा हो जाती है हाँ सची जब से वो गए है तब से घर में कुछ काम नहीं है बस हम तीनों मा बेटे वस कुछ भी बना लिया हमने रोटी या चावाल या कुछ भी खा लिया हमने वस खाने का भी कोई ज्यादा टेंशन नहीं अभी वो आएंगे दो तीन दिन बाद तो मैं हमका इंट्रोड कराओं भी सो पालर की हो चुकी है सफाई अब हम करते हैं लाइट आफ सो मैं फ्रेश हो गई हूं मैंने नहा लिया है क्योंकि मुझे बहुत गर्मी लग रही थी और अब पीती हुँ चाय और मेरी बेटी को देखो एक थालीस जाके पकोड़े लाई थी सब चट कर गई मेर अब कुछ नहीं छोड़ा इसने सिरफ दो पीस और मेरी चाय हो चुकी ठंडी प्लीज गरम कर दो हमेरी चाय ठंडी हो गई क्योंकि मेरे भाई का फोन आ गया था उससे बात करते करते मेरी चाय ठंडी हो गई और मुझे पता चला है कि इंडिया पाकिस्तान का मैच चल रहा सबस्क्राइब आज वर्ल्ड कप और मैं लगाने जा रही हूं फटाफट टीवी में क्योंकि मैंने कप से सोचा था कि मैं आज वर्ल्ड कप देखूंगी और मैं भूल गई हूं सौरी और मैं जल्दी से लगाती हूं मुझे देखना है मैच आ आ आप लोगो को कैसा लगा ये ब्लॉग जैसे कि आप जानते हैं कि पहला ब्लॉग है मेरा और मैंने श्राट किया है तो मुझे अच्छे से नहीं पता कि क्या बोलना चाहिए तो अगर आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा हो तो आप लाइक करें सब्सक्राइब करें और आप अपने मित्रों को परिवा अद्वांचर तो नहीं कर सकती मैं परिवार के और क्या कहते हैं कुछ काम का यह हम रिशिकेश में है योग नगरी रिशीकेश तो यहां अच्छी जगे है घूमने की हम वहां जा सकते हैं आपको दिखा सकते हैं कैसे कैसे मंदीरे हैं गंगा जी है राम जूला लच्मन जूला जानकी पूल तो मैं इस ब्लॉग को यहीं एंड करती हूं और आप तो अच्छा लगा तो लाइक